Welcome to my nutritious recipes. शुरू करते हैं हमारी आज की रेसिपी। एक बोल दूध लेंगे हम, फुल फैट Milk लिया है। अगर आपके पास में वो नहीं है तो आप कोई भी Milk ले सकते हैं। फिर लेंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर। तो एक उबाला है, उसके बाद में हम डालेंगे उसमें आधा बोल Milkpowder. आधा बोल Milkpowder को मैंने दो बार डाला है क्योंकि हिलाने में इजी रहेगा, इसलिए थोड़ा थोड़ा करके डालते हैं तो हिलाने में ज़्यादा अच्छा रहता है। ये बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाएगा Milkpowder की वजह से। टोटल हमने एक बोल दूध और आधा बोल Milkpowder लिया है। हम इसमें शक्कर का भी यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि Milkpowder थोड़ा मीठा होता ही है। ये देखिए मैंने आधा बोल पूरा डाल दिया इसमें। अब हम इसे अच्छे से हिलाएंगे और गाढ़ा कर देंगे। जब ये अच्छे से गाढ़ा हो जाए और मावा बन जाए तब हमें नीचे ले लेना है, फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। इसे हमें वैसे भी लो फ्लेम पर ही चलाना था। अभी हमने नीचे ले लिया, ये देखिए। अब ठंडा होने पर हम उसके छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर पेड़े बना देंगे। आप चाहें तो किसी और शेप में भी बना सकते हैं। मैं यहाँ केसर से गार्निश कर रही हूँ, आप चाहें तो कुछ और ड्राई फ्रूट से भी गार्निश कर सकते हैं। काफ़ी टेस्टी बने हैं हमारे ये पेड़े और बहुत फटाफट बन गए हैं। Thanks for watching.